आखिर बाबूलाल ने 22 प्रतिज्ञाएं छपवा कर ऐसा क्या गुनाह कर दिया कि हिंदू धर्म के लोगों को मिर्ची लग गई। जय भीम, नमो बुद्धाय। साथियों, आप देख रहे हैं NBNEWS 24x7 नीलम बौद्ध के साथ। साथियों, आज मैं बात करूंगी उत्तर प्रदेश की। जी हां, वही उत्तर प्रदेश जिस उत्तर प्रदेश में बहन जी का शासनकाल चार-चार बार रहा, उसके बाद अखिलेश यादव का रहा और अभी वर्तमान की अगर मैं बात करूं तो भारतीय जनता पार्टी के जो yogi आदित्यनाथ हैं उनका शासनकाल चल रहा है। और इनके शासनकाल में साथियों आप सभी ने देखा है कि किस तरह से आए दिन बहुजन समाज की बहन बेटियों पर या बहुजन समाज के लोगों पर लगातार अत्याचार हो रहे हैं। साथियों, अभी वर्तमान में एक ताजा ताजा मामला सामने आया है जो कि उत्तर प्रदेश के सुल्तानपुर का है। सुल्तानपुर के पुलिस प्रशासन के द्वारा एक बार फिर से जातिवादी रवैया देखने को मिला। साथियों, घटना कुछ इस तरह से है। सुल्तानपुर में एक गांव है जिसका नाम है अभिया खुर्द। वहां के एक निवासी हैं बाबूलाल गौतम जी, जिनकी उम्र है 70 साल और 20 मई को उनकी पोती की शादी थी और 21 मई को उनकी विदाई थी और 24 मई को बाबूलाल गौतम जी को पुलिस प्रशासन के द्वारा हिरासत में ले लिया गया। अब आप सोच रहे होंगे कि शादी पोती की हुई है और इस इस तरह से हुई है, फिर बाबूलाल गौतम जी जो कि उनके दादाजी हैं उनको हिरासत में लेने का क्या कारण है। साथियों, आपको मैं कारण बिल्कुल स्पष्ट कर दूं यहाँ पर और मैं आपको बताना चाहूंगी कि पुलिस प्रशासन ने किस तरह से पर्टिकुलर एक विशेष वर्ग, विशेष जाति को टारगेट करते हुए बाबूलाल गौतम जी को सलाखों के पीछे डालने का काम किया। साथियों, बाबूलाल गौतम जी ने अपनी पोती का जो शादी का कार्ड बनवाया था, उस कार्ड में उन्होंने बाबा साहब की 22 प्रतिज्ञाएं छपवाई थी। साथियों, बाबूलाल गौतम ने अपनी पोती के कार्ड में वो 22 प्रतिज्ञाएं छपवाई थी जिन प्रतिज्ञाओं को बाबा साहब ने 1956 में अपने अनुयायियों को बौद्ध धर्म ग्रहण करते वक्त दिया था। अब सोचने वाली बात यह है कि आखिर उन 22 प्रतिज्ञाओं में ऐसा क्या था कि पुलिस प्रशासन के द्वारा बाबूलाल गौतम जी पर तुरंत कार्रवाई कर डाली। और जब ये मामला तूल पकड़ता नजर आया और चारों तरफ बहुजन समाज के लोग बाबूलाल गौतम जी के समर्थन में उतर कर आए और जब उन्होंने कोतवाली में जाकर हल्ला बोलने का काम किया तो बहुजन समाज के लोगों ने सुल्तानपुर जिले में अलग-अलग तरीके से धरना प्रदर्शन किए, अलग-अलग तरीके से इस प्रशासन के खिलाफ अपनी आवाज को बुलंद किया और बहुजन समाज की एकता को देखते हुए पुलिस प्रशासन को झुकने के लिए मजबूर होना पड़ा। तो साथियों, ये थी बहुजन समाज की एकता। लेकिन अब बात आती है कि उन 22 प्रतिज्ञाओं में ऐसा क्या था कि जिन प्रतिज्ञाओं को लेकर पुलिस प्रशासन इतना तिलमिला गया। साथियों, कार्ड का वितरण गांव में भी किया गया और गांव के आसपास भी किया गया और जो अन्य समाज के लोग आते थे उनके पास भी कार्ड भेजा गया और जो ब्राह्मणवादी मनुवादी विचारधारा के लोग थे उनको बाबा साहब की वो 22 प्रतिज्ञाएं देखकर उनके तन बदन पर सांप लौटने लगे। और जब उनसे बर्दाश्त नहीं हुआ कि सार्वजनिक रूप से इसी शादी के कार्ड में 22 प्रतिज्ञाएं छापी गई हैं जो कि हिंदू धर्म का पूरी तरह से खंडन करती हैं, ये चीज मनुवादी लोगों को गवारा नहीं हुई और मनुवादी लोगों ने थाने में जाकर बाबूलाल गौतम के खिलाफ एफआईआर दर्ज करवा डाली। साथियों, आखिर बाबूलाल गौतम का क्या अपराध था और उनको पुलिस प्रशासन के द्वारा क्यों हिरासत में लिया गया? क्या 22 प्रतिज्ञाओं में कोई दोष है? बाबा साहब ने 22 प्रतिज्ञाएं अपने समाज को कानून या संविधान की मर्यादा के खिलाफ जाकर दी? क्या 22 प्रतिज्ञाओं को बोलना आज किसी कानून का उल्लंघन है? आइए चर्चा करते हैं इन्हीं कुछ बातों पर, और उससे पहले मैं आप सभी को 22 प्रतिज्ञाएं पढ़कर बताना चाहूंगी जिन 22 प्रतिज्ञाओं के कारण बाबूलाल गौतम को पुलिस प्रशासन ने हिरासत में लिया। बाबा साहब के द्वारा दी गई 22 प्रतिज्ञाओं में से मैं यहाँ पर केवल उन प्रतिज्ञाओं का वर्णन करूंगी जिन प्रतिज्ञाओं को पढ़कर हिंदू धर्म के लोगों को मिर्ची लगती है। पहली प्रतिज्ञा है जिससे कि हिंदू धर्म के लोगों को सबसे ज्यादा मिर्ची लगती है, और वो पहली प्रतिज्ञा है, मैं ब्रह्मा, विष्णु और महेश को कभी ईश्वर नहीं मानूंगा और ना ही उनकी पूजा करूंगा। दूसरी प्रतिज्ञा, मैं कृष्ण और राम को कभी भी भगवान नहीं मानूंगा और ना ही उनकी पूजा करूंगा। तीसरी प्रतिज्ञा, मैं गौरी, गणपति इत्यादि हिंदू धर्म के किसी भी देवी देवता को ईश्वर नहीं मानूंगा और ना ही उनकी पूजा करूंगा। चौथी प्रतिज्ञा, और मैं कभी भी इस बात पर विश्वास नहीं करूंगा कि ईश्वर ने अवतार लिया है। और पांचवी प्रतिज्ञा, मैं इस बात को कभी नहीं मानूंगा कि भगवान बुद्ध विष्णु के अवतार हैं, और जो लोग ऐसा कहते हैं वो मात्र केवल पागलपन, झूठा प्रचार है। छठी प्रतिज्ञा, मैं श्राद्ध और पिंडदान कभी नहीं करूंगा। सातवीं प्रतिज्ञा, मैं बौद्ध धर्म के विरुद्ध कोई भी आचरण नहीं करूंगा। आठवीं प्रतिज्ञा, मैं कोई भी क्रियाक्रम ब्राह्मणों के हाथों नहीं कराऊंगा। नौवीं प्रतिज्ञा, सभी मनुष्य एक समान हैं, इस सिद्धांत को मानूंगा। दसवीं प्रतिज्ञा, मैं समानता की स्थापना के लिए प्रयत्न करूंगा। साथियों, बाबा साहब की दी हुई 22 प्रतिज्ञाओं में ये प्रतिज्ञाएं वो थी जिनको पढ़कर हिंदू धर्म के लोगों को मिर्ची लगती है। और साथियों, बाकी की प्रतिज्ञाएं तो वो हैं जो मानव कल्याण के लिए और समानता की बात करती है, लेकिन सोचने वाली बात यह है कि आज भी 70-75 साल के बाद देश के मनुवादी ब्राह्मणवादी लोगों को समानता कभी भी पसंद नहीं आती। और यही कारण है कि आज सुल्तानपुर में बाबूलाल गौतम जो कि 70 साल के हैं, उनको सलाखों के पीछे डालने का काम किया गया। साथियों, आखिर हिंदू धर्म के लोग इन 22 प्रतिज्ञाओं से क्यों चिढ़ते हैं? क्या ये 22 प्रतिज्ञाएं कोई अपराध है या ये कानून के दायरे से बाहर है? क्या ये सत्य पर आधारित है या असत्य पर आधारित है? तो आइए चर्चा करते हैं इन्हीं कुछ बातों पर। जब सीता राम के पास पहुंचती है तब वो कह उठते हैं, भद्रे, युद्ध भूमि में शत्रु को पराजित करके मैंने तुम्हें उसके चंगुल से छुड़ा लिया है। पुरुषार्थ के द्वारा जो कुछ किया जा सकता था मैंने किया है। अपने तिरस्कार का बदला चुकाने के लिए मनुष्य का जो कर्तव्य है वह सब मैंने अपने मान की रक्षा की अभिलाषा से रावण का वध करके पूर्ण कर दिया है। तुम्हारा कल्याण हो।
तुम्हें मालूम होना चाहिए कि मैंने यह युद्ध का परिश्रम उठाया है तथा इन मित्रों के पराक्रम से जो इसमें विजय पाई है, यह सब तुम्हें पाने के लिए नहीं किया है। सदाचार की रक्षा करने, सब और फैली हुई अपनी बदनामी दूर करने तथा अपने विख्यात वंश पर लगे हुए कलंक को धोने के लिए यह सब मैंने किया है। तुम्हारे चरित्र में संदेह का अवसर उपस्थित है, फिर भी तुम मेरे सामने खड़ी हो। जैसे आंख के रोगी को दीपक की ज्योति नहीं सुहाती, उसी तरह से आज तुम्हें मुझे नहीं सुहा रही हो और अत्यंत अप्रिय जान पड़ती हो। अतः जनक की पुत्री, तुम्हारी जहां इच्छा हो तुम चली जाओ, मैं तुम्हें नहीं रोकूंगा। भद्रे, ये चारों दिशाएं तुम्हारे लिए खुली हैं, अब तुमसे मेरा कोई संबंध नहीं है। ऐसा कौन कुलीन पुरुष होगा जो तेजस्वी होकर भी दूसरे के घर में रह रही स्त्री को केवल इस लोभ से यह मेरे साथ बहुत दिनों तक रही है, अच्छी तरह रह चुकी है, मन से ग्रहण कर सकेगा। रावण तुम्हें अपनी गोद में उठा कर ले गया और तुम पर अपनी बुरी नजर डाल चुका है। ऐसी दशा में मैं अपने कुल को महान बनाता हुआ फिर से तुम्हें कैसे ग्रहण कर सकता हूँ? अतः जिस उद्देश्य से मैंने तुम्हें जीता था वह सिद्ध हो गया है। मेरे कुल का कलंक धुल गया है। अब मेरी तुम्हारे प्रति ममता या आसक्ति नहीं है। अतः तुम जहां जाना चाहो जा सकती हो। भद्रे, मेरा यह निश्चित विचार है, इसके अनुसार ही आज मैंने तुम्हारे सामने यह बात कही है। तुम चाहो तो भरत या लक्ष्मण के साथ सुखपूर्वक रहने का विचार कर सकती हो। सीता, यदि तुम्हारी इच्छा हो तो तुम शत्रुघ्न, सुग्रीव या विभीषण के पास भी रह सकती हो। जहां तुम्हें सुख मिले वहीं अपना मन लगाओ। सीता, तुम जैसी सुंदर मनोरम नारी को अपने घर में स्थिर देखकर रावण देर तक अपने को तुमसे दूर रखने का कष्ट नहीं सह सका होगा। तो साथियों, अब आप मुझे खुद बताइए कि आखिर बाबूलाल ने 22 प्रतिज्ञाएं छपवा कर ऐसा क्या गुनाह कर दिया कि हिंदू धर्म के लोगों को मिर्ची लग गई? या हिंदू धर्म के लोग ही मुझे ये बताएं कि उनके धर्म ग्रंथों में ऐसा क्या है जिसपे कि गर्व किया जा सके। अगर गर्व करने वाली कोई बात है तो आप मुझे भी बताइए, ताकि मैं भी आपके धर्म ग्रंथों पर और उनमें लिखी हुई बातों पर गर्व महसूस कर सकूं। क्या बाबूलाल गौतम ने हिंदू को इन 22 प्रतिज्ञाओं के माध्यम से आईना दिखाने का काम नहीं किया है? जो काम बाबूलाल गौतम ने किया है, क्या वो एक देशभक्त का काम नहीं है? और क्या इस काम के लिए हमें बाबूलाल गौतम को देशभक्त नहीं कहना चाहिए? तो साथियों, मेरे ये कुछ सवाल है जो मैं छोड़कर जा रही हूँ। आप खुद निर्णय लीजिएगा कि बाबूलाल गौतम ने अपनी पोती की शादी के कार्ड में ये 22 प्रतिज्ञाएं छपवा कर अपराध किया या कोई पुण्य का काम किया। जय भीम, नमो बुद्धाय। अपना चैनल, आपका चैनल, समाज का चैनल, देश का चैनल NBNEWS 24x7 को आप लाइक करें, सब्सक्राइब करें और ज्यादा से ज्यादा इसकी वीडियो को शेयर करें ताकि हर खबर को मैं आप तक आसानी से पहुंचा सकूं।